नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel homemade recipe by Sunita Singh पर। दोस्तों, आज मैं एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिसे आप सभी घर में बहुत बनाते हैं, लेकिन हम उसे फिर अच्छा नहीं मानते हैं। यदि उसी रेसिपी को बहुत सारी सब्जियों के साथ बनाया जाए तो ये उसका एक हेल्दी ऑप्शन बन जाता है। आज मैं बनाने जा रही हूँ मैगी, pahado wali Maggie. हम जब पहाड़ों पर घूमने जाते हैं, चाहे देहरादून जाएं, चाहे मसूरी जाएं, हमें ये मैगी मिलती है और देखिए ये कितनी टेम्पटिंग दिखती है और खाने में तो बेहद स्वाद लगती है ही। तो आइए चलिए देखते हैं इसे मैं बहुत सारी सब्जियों के साथ कैसे बना कर के तैयार करती हूँ। इसे बनाने के लिए सब्जियों में मैंने लिया है चौथाई कटोरी शिमला मिर्च और ये चौथाई कटोरी मटर है, ये फ्रोज़न मटर है। यदि आपको फ्रेश मिलता है तो वो लीजिएगा। चौथाई कटोरी ये बीन्स लिए, इन्हें छोटा-छोटा काट लिया है और मैंने ये चौथाई कटोरी टमाटर लिया है, इसे भी छोटे-छोटे टुकड़ों में काटा है। ये चौथाई कटोरी स्वीट कॉर्न लिया है और चौथाई कटोरी बारीक कटी हुई एकदम गाजर ली है। आपके घर में जो भी सब्जी है आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मैंने एक प्याज है, इसे भी छोटा-छोटा कट कर लिया है। जो सब्जी आप खाना पसंद नहीं करते हैं उसे स्किप कर सकते हैं। मैगी में अपना टेस्ट देने के लिए ये चौथाई चम्मच हींग ली है, आधा चम्मच जीरा लिया है, आधा चम्मच नमक है। नमक संभल कर लें क्योंकि Maggie masala में भी नमक होता है। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर। और देखिए दोस्तों, ये Maggie masala है। मैंने दो मैगी के पैकेट लिए हैं तो उसका ये मसाला है। साथ में मैगी को अच्छा कलर देने के लिए आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ली है। और देखिए ये दो पैकेट मैगी के लिए हैं। आइए चलिए बनाते हैं इसे अपनी किचन में अपने हिसाब से। कढ़ाई में मैंने दो टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है। अब मैं इसमें हींग डाल दूंगी, साथ में जीरा डाल दूंगी और क्रेकल होने दूंगी, हल्का सा इसे मिला लूँगी। अब मैं इसमें प्याज डाल दूंगी। और दोस्तों, गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखनी है। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हमारी प्याज थोड़ा ट्रांसपेरेंट हो जाए वहीं तक हमें इसे भूनना है। देखिए प्याज हमारी ट्रांसपेरेंट हो गई है। अब जो भी हमने सब्जियां ली थी उन्हें बारी-बारी से इसमें डाल देंगे। दोस्तों, ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि भाई यही सब्जी डालनी है। आपके घर में जो भी इजीली अवेलेबल हैं, जो बच्चे अच्छे से खा लें वही सब्जी डालिएगा और जो ना खाएं उन्हें स्किप कर दें और इन्हें हल्का सा मिला लीजिए। अब जो मसाले हमने लिए थे उन सभी को बारी-बारी से डाल देंगे। दोस्तों, हमें क्या मसाला डालना है ये मैं डिस्क्रिप्शन में और मेंशन कर दूंगी। अब इन मसालों को मिला लीजिए। इस समय मसालों के टाइम गैस की फ्लेम हमेशा धीमी रखिए। अब मैं इसमें दो टेबल स्पून पानी डाल दूंगी और इसे एक दो मिनट के लिए कवर कर दूँगी ताकि हमारी सब्जियाँ थोड़ा सॉफ्ट हो जाएं। लगभग दो मिनट बाद लिड हटाकर मैं दिखाती हूँ। देखिए सब्जी हमारी सॉफ्ट हो गई है। सब्जी को अभी बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है। अब मैं इसमें तीन कप पानी डालूंगी, क्योंकि हमारी दो पैकेट मैगी है उसमें तीन कप पानी पर्याप्त रहता है। और इसे अच्छे से मिला लूँगी, लिड लगा दूँगी, गैस की फ्लेम तेज़ करने दूँगी और बॉईल आने दूँगी। देखिए इसमें बॉईल आ गया है। अब मैं इसे थोड़ा सा एक बार और मिला दूँगी और जो दो पैकेट मैंने मैगी के लिए थे उसे इसमें डाल दूँगी और इसे हल्का सा दबा दूँगी ताकि ये पानी में अच्छे से डिप हो जाए और इन्हें कुछ मिनट के लिए ढक के रख दूँगी। लगभग दो से तीन मिनट बाद मैं देखती हूँ कि हमारी मैगी थोड़ा डिप हो गई है, थोड़ा सॉफ्ट हो गई हैं। इन्हें करछी से इस तरीके से हल्का हल्का खोल दीजिए और मिला लीजिए ताकि ये अच्छे से मसाले और में मिल जाएं। अब इसे दोबारा कवर कर दूंगी और तीन से चार मिनट पकने दूंगी। लगभग तीन मिनट बाद मैं लिड हटाकर दिखाती हूँ। देखिए मैगी ने हमारे मसाले और पानी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है। मैगी हमारी तैयार है। अब मैं इसकी लिड लगा दूंगी, गैस की फ्लेम बंद कर दूंगी और लगभग दो से तीन मिनट ऐसे ही रखा रहने दूंगी। दो तीन मिनट बाद लिड हटाकर दिखाती हूँ और देखिए हमारी मैगी का टेक्सचर बिल्कुल पहाड़ों पर जो मिक्स vegitable maggie मिलती है वही टेक्सचर आया है ना। और दोस्तों खाने में बड़ी टेस्टी है। अब इस तैयार मैगी को मैं एक बॉल में निकाल लूँगी। देखिए कितनी टेम्पटिंग दिख रही हैं और दोस्तों खाने में तो ये बेहद टेस्टी बन करके तैयार हुई हैं। दोस्तों अपने बच्चों को आप बहुत सी सब्जियों के साथ मैगी दोगे तो मैगी नुकसान नहीं करती है और बच्चों को सब्जी खाने की भी आदत बन जाएगी और खाने में तो ये टेस्टी लगती है।
तो दोस्तों, अब बारिश हो, सर्दी हो, गर्मी हो, आप इस टेम्पटिंग सी दिखने वाली pahado wali Maggie को घर में ज़रूर बनाइएगा और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। रेसिपी से रिलेटेड किसी भी जानकारी के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टा आईडी मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगी। यदि आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और हाँ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।